हाय फ्रेंड्स, आप लोगों को स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल eduhumsafar, सफ़र सफलता की ओर। आज हम 26/12/2021 को bihar daroga का जो पेपर आया था फर्स्ट शिफ्ट का डिस्कशन लाए हैं। आइए देखते हैं इसका पहला क्वेश्चन। अगर अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, तभी अगले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको साहित्य में 2021 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था? यहाँ क्वेश्चन 2021 में पेपर हुआ था तो 2021 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार पूछा हुआ है, किसको दिया गया था? तो उस समय दिया गया था अब्दुल रजाक को। तो फिर इससे हम लोग देख लेते हैं कि 2022 में किसको दिया गया है। तो 2022 में दिया गया है साहित्य का नोबेल पुरस्कार फ्रांसीसी लेखिका एनिक्स एर्नोलॉक्स को दिया गया है। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रथम अफीम युद्ध का समापन करने वाली संधि थी। आपको बताना है कि प्रथम अफीम युद्ध का समापन करने वाली संधि क्या थी? तो ये थी नॉन किंग। तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर। ये अफीम युद्ध हुआ कब था? तो ये युद्ध हुआ था अठारह सौ उनतालीस से बयालीस के बीच में। आ, यही पूछ दे कि दूसरा अफीम युद्ध कब हुआ था? तो दूसरा अफीम युद्ध 1856 से 1860 के बीच में हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ओरुनोडोई योजना किस राज्य द्वारा प्रारंभ की गई है? तो ये प्रारंभ की गई थी असम द्वारा। इसका आंसर जो हो जाएगा बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एशियाई खेलों में बैडमिंटन को पहली बार शामिल किया गया था। तो ये शामिल किया गया उन्नीस सौ बासठ में। इसका आंसर जो है बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एंकर शब्दावली का प्रयोग होता है। तो एंकर शब्दावली का जो प्रयोग होता है रीले रेस में होता है। इसका आंसर जो है बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चेंग मेंग किस स्पर्धा की चैंपियन खिलाड़ी है? तो बताना है आपको कि चेंग मेंग किस खेल से संबंधित है। ये थी टेबल टेनिस से। इसका जो आंसर है सी हो जाएगा। और चेन मेंग कहाँ की रहने वाली है? तो चीन की प्रसिद्ध टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं। आ, टेबल टेनिस के जन्मदाता अगर पूछ देगा तो कहाँ है? तो ये इंग्लैंड जो था टेबल टेनिस के जन्मदाता था। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किरचॉफ के धारा नियम डैश संरक्षण पर आधारित है, जबकि किरचॉफ का वोल्टेज नियम डैश संरक्षण पर आधारित है। तो किरचॉफ का धारा नियम जो है ये आवेश पे संबंधित है, और उसके बाद ये वो वोल्टेज का नियम जो है वो ऊर्जा से है। तो इसका जो आंसर है सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं 8 नंबर। अगला क्वेश्चन है, फिट मोबाइल एप्लीकेशन निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने शुरू किया था? तो ये शुरू किया था खेलकूद मंत्रालय ने। इसका जो आंसर है ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हर्षवर्धन के साम्राज्य की राजधानी थी। आपको बताना है कि हर्षवर्धन की जो राजधानी कहाँ थी? तो हर्षवर्धन की राजधानी कन्नौज थी। इसका जो आंसर है ए हो जाएगा। हर्षवर्धन जो थे वो पुष्यभूति या वर्धन वंश के शासक थे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस कंपनी ने सन उन्नीस सौ तिरासी में ह्यूमुलिन का विक्रय आरंभ किया था? ह्यूमुलिन होता है ह्यूमन इंसुलिन, तो ये सबसे पहले शुरू किया था, ये हो जाएगा एली लिली ने। इसका आंसर जो है ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से ए प्रॉमिस्ड लैंड पुस्तक के लेखक कौन है? यहाँ बताना है कि ए प्रॉमिस्ड लैंड के लेखक कौन है, तो ये लेखक थे बराक ओबामा। इसका जो आंसर है बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सोनार संक्षिप्तीकरण है, तो सोनार साउंड नेविगेशन और रेंजिंग का है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर। आज सोनार में ध्वनि तरंग का उपयोग किया जाता है। पानी में या समुद्र के अंदर किसी वस्तु का पता लगाने के लिए सोनार का प्रयोग किया जाता है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अनुक्रम को पूरा कीजिए। इसमें पूरा करना है तो जेड थ्री ए दिया है, डब्लू फोर डी दिया है, टी एट जी दिया है, क्यू ट्वेल्व जी दिया है। तो देखिए यहाँ क्या हो रहा है, जेड से डब्लू, जेड से डब्लू जो हो रहा है माइनस तीन हो रहा है, डब्लू से टी माइनस तीन हो रहा है, फिर टी से क्यू ये भी माइनस तीन हो रहा है, तो माइनस तीन तीन का है, तो ये आगे जाके क्या हो जाएगा, क्यू माइनस तीन कीजिएगा तो एन हो जाएगा। फिर ऊपर देखिए थ्री ए दिया है, थ्री ए फोर डी दिया है, एट जी दिया है, ट्वेल्व जी दिया है, मतलब ऊपर में क्या हो रहा है तीन जुड़ रहा है, तो वो जोड़ के अगर कीजिएगा तो सत्रह एम हो जाएगा, तो इसका आंसर जो हो जाएगा एन सत्रह एम, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख रहे हैं, निम्न में से पानी में कौन सी धातु मिनीमाटा रोग का कारण बनता है? बताना है आपको कि मिनीमाटा रोग किसके कारण होता है। तो ये मिनीमाटा जो रोग है ये मरकरी के कारण होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर, पारा मरकरी। यहाँ सीसा दिया गया है, सीसा से कौन सा रोग होता है? तो सीसा युक्त जल पीने से एनीमिया रोग होता है। यहाँ दिया गया है कैडमियम, कैडमियम से कौन सा रोग होता है? तो इसकी अधिकता से इटाई इटाई रोग होता है। यहाँ है आर्सेनिक, आर्सेनिक से कौन सा होता है? तो इसके ब्लैक फुट नामक बीमारी होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ है लुप्त संख्या है, इसमें बताना है कि लुप्त संख्या ज्ञात करना है। तो देख लेते हैं लुप्त संख्या क्या होगा। तो जीरो दिया गया है, सात दिया गया है, छब्बीस दिया गया है, तिरसठ दिया गया है। तो ये देखने से पता चल रहा है कि यहाँ क्या कर रहा है कि हर संख्या का एक दो तीन चार इसका क्यू कर देना है। क्यू कीजिएगा एक, उसके बाद फिर एक माइनस तो जीरो, दो का क्यू कीजिएगा तो ये माइनस वन, तो ये क्या हो जाएगा सात हो जाएगा। उसके बाद तीन का क्यू कीजिएगा तो माइनस वन, तो ये फिर छब्बीस हो जाएगा। ऐसे ही करते आइएगा तो यह चार पाँच छः ये सात, सात का क्यू कीजिएगा उसमें से एक माइनस कीजिएगा तो सात का क्यू होता है तीन सौ तिरालीस, उसमें से एक माइनस कर दीजिएगा तो यहाँ आपको बच जाएगा तीन सौ बयालीस। उसके बाद यहाँ हो जाएगा पाँच सौ ग्यारह, तो इसका आंसर जो हो जाएगा तीन सौ बयालीस होगा, इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गंधार कला शैली समन्वयन है। इसमें बताना है आपको कि गंधार कला शैली जो है वो किसका मिश्रण है, तो ये भारत और ग्रीक कला का है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। गंधार कला का विकास कनिष्क के शासनकाल में हुआ था। आ, यही क्वेश्चन होता है कि मथुरा कला का विकास किसके काल में हुआ था, तो वो भी कनिष्क के शासनकाल में हुआ था, जो पूर्णतः भारतीय कला थी। मथुरा कला के तहत ही महात्मा बुद्ध की प्रथम मूर्ति स्थापित की गई थी। गंधार कला के तहत निर्मित महात्मा बुद्ध की मूर्ति जो है उसकी तुलना यूनानी देवता अपोलो से की गई थी।
गंधार कला प्रसिद्ध स्थान कहाँ का था? तो ये तक्षशिला, जो वर्तमान पाकिस्तान में पड़ता है। आ, सबसे अधिक बुद्ध की मूर्ति गंधार कला में ही बनाई गई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम सौर संचालित टेक्सटाइल मिल कहाँ निर्माण किया जाएगा? तो ये निर्माण किया जा रहा है परभणी, जो कि महाराष्ट्र में पड़ता है। इसका आंसर ए हो जाएगा। ये जो मिल है इसका नाम है जय भवानी महिलाओं की सहकारी कपड़ा मिल। यह एशिया का पहला ऐसा मिल है जो पूरी तरह से सौर ऊर्जा पर काम करेगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में चाय उत्पाद में प्रथम स्थान किस राज्य के हो? तो भारत में चाय उत्पाद में सबसे ज़्यादा असम को है। इसका आंसर जो है बी हो जाएगा। भारत विश्व में चाय का सबसे बड़ा उपभोक्ता है तथा चीन के बाद दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। यही क्वेश्चन पूछ दे कि भारत दुनिया में चाय का कितने नंबर का बड़ा निर्यातक है? तो ये चौथा सबसे बड़ा निर्यातक देश है। इसका अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न नाभिकीय क्षय में उत्सर्जन कणों का क्रम बताइए। इसमें बताना है नाभिकीय क्षय में उत्सर्जन कण का क्रम क्या है। तो ये क्रम हो जाएगा आपको बीटा, अल्फा और गामा। इसका जो आंसर है डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अंतरजातीय विवाह को प्रोत्साहन करने के लिए उड़ीसा सरकार निम्न में से कौन सा वेब पोर्टल लॉन्च किया है? तो ये जो लॉन्च किया है ये सुमंगल लॉन्च किया है। इसका जो आंसर है ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतवर्ष में जल प्रदूषण निरोध और नियंत्रण अधिनियम किस वर्ष में धारित किया गया था? तो ये धारित किया गया था उन्नीस सौ चौहत्तर में। इसका जो आंसर है डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे हिंदी साहित्य का ज्ञानपीठ पुरस्कार सम्मानित किया गया था? ये सम्मानित किया गया था कृष्णा सोबती को। इसका जो आंसर है ए हो जाएगा। आ, ये कब उनको दिया गया था? तो ये दिया गया था 2017 में, तिरपनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार उनको दिया गया था। ज्ञानपीठ पुरस्कार की शुरुआत कब हुआ था? तो ये उन्नीस सौ पैंसठ में शुरुआत हुआ था। यही क्वेश्चन पूछ दे कि ये जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है वो कितने भाषा में दिया जाता है? तो आठवीं अनुसूची में सभी भाषा, उसके साथ दो और, तो आठवीं अनुसूची में कितनी भाषा है? बाईस भाषा है। बाईस और उसके बाद एक अंग्रेजी को दिया जाता है, एक राजस्थानी को दिया जाता है। तो बाईस दो चौबीस, टोटल चौबीस भाषा में दिया जाता है। ये 2018 में पहली बार अमिताभ घोष को अंग्रेजी साहित्य के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ज्ञानपीठ के विजेताओं को ग्यारह लाख रुपया और बाग देवी की प्रतिमा और प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। तो इसका आंसर जो है ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, तैंतीसवें दो हज़ार चौबीस ओलंपिक खेलों का मेजबानी किस शहर में के द्वारा किया जाएगा? तो ये मेजबानी जो है पेरिस में किया जाएगा। इसका जो आंसर है सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना अधिनियम रिपोर्ट द्वारा की गई थी। तो ये किया गया था भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के द्वारा। इसका जो आंसर है डी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, कुतुब मीनार का प्रवेश द्वार को जाना जाता है। तो बताना है आपको कि प्रवेश द्वार जो है कुतुब मीनार का उसे किस नाम से जाना जाता है। तो ये अलाई दरवाज़ा हो जाएगा, इसका जो आंसर है सी हो जाएगा। कुतुब मीनार के नींव किसने रखा था? तो कुतुब मीनार का नींव कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपने गुरु सूफी संत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के समान में रखा था, लेकिन बनवाते समय उनकी मृत्यु हो गई तो फिर उसके बाद पूरा उसको किसने करवाया था? तो पूर्ण उसको इल्तुतमिश के द्वारा कराया गया था। अलाई दरवाज़ा का निर्माण किसने कराया था? तो ये अलाउद्दीन खिलजी द्वारा तेरह सौ ग्यारह में किया गया था। आ, वही क्वेश्चन पूछ दे, यहाँ दिया गया है बुलंद दरवाज़ा। बुलंद दरवाज़ा का निर्माण किसने कराया था? तो ये किया था अकबर ने किया था, गुजरात विजय के उपरांत में करवाए थे। आ, कुतुब मीनार को वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर घोषित किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अशोक चक्र शौर्य पुरस्कार वर्ष किस में स्थापित किया गया था? तो यह स्थापित किया गया था उन्नीस सौ बावन में। इसका जो आंसर है सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, पुस्तक हैप्पीनेस ऑल अराउंड लेखक कौन है? बताना है आपकी हैप्पीनेस ऑल अराउंड किसने लिखा था? ये लिखे थे अभिजात गुप्ता ने। इसका जो आंसर है बी हो जाएगा। यही क्वेश्चन होता है, यहाँ अनुपम खेर दिया गया। अनुपम खेर की एक पुस्तक है your best day is today, तो याद रखिएगा ये भी, इसका आंसर जो है बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये मैथ्स का क्वेश्चन है। दिया गया एक समाज की बैठक में दस व्यक्ति उपस्थित हैं। इसमें बताना है कि एक समाज में दस व्यक्ति उपस्थित हैं, सभी एक दूसरे के साथ एक हाथ मिलाते हैं, सब एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं, कुल कितने हाथ मिलाए गए हैं? बताना है आपको कि टोटल कितने मिलाए गए। तो इसका एक फार्मूला होता है n into n minus one by two. यहाँ एन क्या है? आदमियों की संख्या है। तो ये आदमी कितने हैं? आदमी हो गए दस, दस में से दस माइनस वन तो ये नौ हो जाएगा। इसको सॉल्व कीजिएगा तो आपको आ जाएगा पैंतालीस। तो यहाँ आंसर जो दिया गया है वो पैंतालीस इसका आंसर हो जाएगा, तो इस डी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सांची स्तूप मूल रूप से किस मौर्य शासक ने बनवाया था? तो ये बनवाए थे अशोक ने। इसका जो आंसर है सी हो जाएगा। सांची के स्तूप का चित्र जो है दो सौ रुपये के नोट पर भी चित्रित किया गया है। आ, सांची के स्तूप को यूनेस्को ने विश्व धरोहर सूची में उन्नीस सौ नवासी में शामिल किया गया था। इसका आंसर जो है सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रपति की अध्यादेश पारित करने की शक्ति वर्णित है। इसमें बताना है कि राष्ट्रपति जो अध्यादेश जारी करते हैं वो किस अनुच्छेद में वर्णित है। तो यह अनुच्छेद है अनुच्छेद एक दो तीन में, एक सौ तेईस में। इसका जो आंसर है ए हो जाएगा। यही सुप्रीम कोर्ट से जो परामर्श लेते हैं वो होता है अनुच्छेद एक सौ तिरालीस में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यूटोपिया का लेखक कौन है? इसमें बताना है कि यूटोपिया का लेखक कौन है, तो इसके लेखक है थॉमस मोर। इसका जो आंसर है ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत वन अनुसंधान संस्थान स्थित है। बताना है कि भारतीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? उत्तराखंड के देहरादून में ये स्थित है। इसका आंसर जो है डी हो जाएगा। आ, यही क्वेश्चन होता है कि भारतीय वन अनुसंधान संस्थान का पुराना नाम क्या है? तो इसका पुराना नाम है एम्पीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट नाम है। यही क्वेश्चन होता है वन प्रबंधन संस्थान का है तो ये भोपाल में स्थित है। अब भारतीय वन जीव संस्थान का है तो ये भी देहरादून में ही है। हिमालय वन अनुसंधान संस्थान का है तो ये शिमला में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत का सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है? आपको बताना है कि सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है, तो ये इंदिरा कॉल हो जाएगा इसका आंसर। यही क्वेश्चन होता है कि दक्षिणतम बिंदु कौन सा है, तो इंदिरा पॉइंट हो जाता है जो ग्रेट निकोबार में पड़ता है। आप भारत में सबसे पूर्वी बिंदु पूछ देता है तो पूर्वी बिंदु किबिथू हो जाता है जो कि अरुणाचल प्रदेश में है। और उसके बाद वही अगर क्वेश्चन होता है कि सबसे पश्चिमी बिंदु कौन सा है, तो पश्चिमी बिंदु गहीर माता जो कि गुजरात में पड़ता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निजी क्षेत्र में लघु और मध्यम उद्योग के विकास के उद्देश्य से औद्योगिक ऋण और निवेश निगम का प्रयोजन करता है। तो ये प्रयोजन करता जो है ये हो जाएगा विश्व बैंक का मिशन। इसका जो आंसर है सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इडली को किस प्रक्रिया द्वारा बनाया जाता है? वह है तो इडली बनाया जाता है स्टीमिंग के द्वारा। इसका जो आंसर है सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का सक्रिय ज्वालामुखी द्वीप है। आपको बताना है कि भारत में जो सक्रिय ज्वालामुखी द्वीप कौन सा है, तो इसका हो जाएगा आंसर बैरन द्वीप है। इसका जो है सी आंसर हो जाएगा। बैरन द्वीप अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का हिस्सा है जो पोर्ट ब्लेयर से 140 किलोमीटर दूर स्थित है। अब बैरन ज्वालामुखी में फरवरी 2017 में अंतिम बार उद्भेदन हुआ था। अब बैरन द्वीप भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है जो कि अंडमान निकोबार द्वीप में है। अंडमान और निकोबार द्वीप को 10 डिग्री चैनल द्वारा एक दूसरे से अलग होता है। अगला क्वेश्चन है, प्रतिदीप्ति नालिका तथा नियोन चिन्ह बल्ब होता है। ये जो होता है ये प्लाज्मा के द्वारा होता है। इसका जो आंसर है डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी कमेटी मौलिक कर्तव्य से संबंधित है? इसमें बताना है कि कौन सी कमेटी थे जो मौलिक कर्तव्य से संबंधित थी। तो ये मौलिक कर्तव्य से संबंधित स्वर्ण सिंह समिति। इसका जो आंसर है डी हो जाएगा। स्वर्ण सिंह समिति मौलिक कर्तव्य से संबंधित थी जो कि बयालीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा भारत संविधान में भाग चार ए लाए थे। भाग चार ए को जोड़ के उसमें दस मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया था। अब भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का प्रावधान सोवियत संघ रूस से लिया गया है, जो कि छियासीवीं संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा एक और मौलिक कर्तव्य चार क में जोड़ दिया गया। तो वर्तमान में मौलिक कर्तव्य कितना है, तो वो ग्यारह है। इसका आंसर जो है डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जहांगीर के शासनकाल में निम्नलिखित में से किस चित्रकार को नादिर उल अस्त के किताब से नवाजा गया था? तो ये नवाजा गया था उस्ताद मंसूर को, जो कि आंसर इसका डी हो जाएगा।
जहांगीर के शासनकाल को चित्रकार की स्वर्णकाल भी कहा जाता है। इसका आंसर जो है डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दूध में उपस्थित शर्करा है। इसमें बताना है कि दूध में कौन सी शर्करा पाई जाती है, तो लैक्टोज पाई जाती है। इसका जो आंसर है सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, फजल अली आयोग संबंधित है। तो बताना है आपको कि फजल अली आयोग जो है किससे संबंधित है। ये संबंधित है राज्यों के पुनर्गठन आयोग से। इसका जो आंसर है डी हो जाएगा। ये फजल अली आयोग जो है ये दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में आया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या पूर्ण वर्ग है। इसमें बताना है कि कौन सा पूर्ण वर्ग है। तो वो संख्या जिसकी पूर्ण वर्ग हो जाता है वो पूर्ण वर्ग कहलाती है। तो ये इसमें देख लेते हैं छियालीस उनचास, तो ये है तिरानवे गुने तिरानवे करेंगे अगर तो ये हो जाएगा, तो पहला ही इसका आंसर हो जाएगा, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ओडोमीटर एक उपकरण है जिसके द्वारा मापन किया जाता है। तो ओडोमीटर से नापा जाता है दूरी को। इसका आंसर जो है डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अपूर्वी चंदेला का संबंध है। तो अपूर्वी चंदेला का संबंध जो है निशानेबाजी से। इसका जो आंसर है सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जब 1942 में अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन छेड़ा तब भारत का वायसराय कौन था? तो उस समय जो वायसराय थे लिन लिथगो थे। इसका जो आंसर है ए हो जाएगा। भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब की गई थी? तो ये 9 अगस्त 1942 को की गई थी। इस आंदोलन को आरेख गांधी जी ने तैयार किया था, जवाहरलाल नेहरू ने इसे प्रस्तुत किया और सरदार पटेल ने इसका समर्थन किया था। इस आंदोलन में गांधी ने करो या मरो का नारा दिया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ऐसी समिष्ट पारस्परिक क्रिया जिसमें एक जाति को लाभ होता है और दूसरी को न लाभ होता है न हानि, तो क्या कहा जाता है? ये कहा जाता है सहभोजिता। इसका जो आंसर है डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किससे रामसर प्रस्ताव संधि या रामसर कन्वेंशन संबंधित है? तो ये संबंधित है आर्द्र भूमि के संरक्षण से। इसका जो आंसर है डी हो जाएगा। ये कब लागू हुआ था? तो ये लागू 1975 में हुआ था। अब भारत इसमें कब शामिल हुआ था? तो भारत इसमें फरवरी उन्नीस सौ बयासी में रामसर संधि पर हस्ताक्षर किया था। अब विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है? तो ये दो फरवरी को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मराठा शासक छत्रपति शिवाजी की राजधानी कहाँ था? तो मराठा शासक जो छत्रपति शिवाजी थे इनके जो राजधानी थी ये था रायगढ़ में। इसका जो आंसर है ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सौर सेल बनाने में प्रयुक्त किया जाने वाला तत्व कौन सा है? इसमें बनाना बताना है कि सौर सेल बनाने में प्रयुक्त क्या किया जाता है। तो ये प्रयुक्त होता है सिलिकॉन। इसका जो आंसर है सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सबसे तेज हमीकरण विधि जिससे तरल नाइट्रोजन या कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग किया जाता है, तो ये उपयोग किया जाता है ब्लास्ट फ्रीजिंग का प्रयोग किया जाता है। तो इसका आंसर जो है ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस संस्था ने इसरो के उपयोग के लिए जी बत्तीस L H two cryogenic propellant tank का विकसित किया है? ये विकसित किया है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा। इसका जो आंसर है सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक खाद्य श्रृंखला में निम्नलिखित में से सर्वाधिक संख्या किसकी होती है? इसमें सर्वाधिक श्रृंखला जो होती है ये होती है अपघटन का। इसका जो आंसर है डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आज तक प्रदान किए गए परमवीर चक्र पुरस्कारों की कुल संख्या कितनी है? तो ये परमवीर चक्रों की संख्या जो है इक्कीस है। इसका जो आंसर है बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इसमें से एक आवश्यक एमिनो एसिड है। इसमें बताना है कि कौन सी आवश्यक एमिनो एसिड है। तो ये एमिनो एसिड जो है ल्यूसीन है। इसका जो आंसर है बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से भारत में जाति प्रथा का वर्णन नहीं है? इसमें बताना है कि कौन सी प्रथा है जाति प्रथा जो वर्णन नहीं है भारत में। तो इसका जो आंसर हो जाएगा विवाह समूह के सदस्यों को बाहर ही हो सकता है। इसका जो आंसर है सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एलर्जन के प्रति सबसे प्रचुर मात्रा में बनने वाला प्रतिरक्षा है। ये हो जाएगा इसका आई जी ई। इसका जो आंसर है ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कोशिका द्रव क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया का राइबोसोम क्रमशः है। तो ये क्रमशः हो जाएगा अस्सी एस सत्तर एस सत्तर एस। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में फ्यूचर इंजीनियरिंग प्रोग्राम किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो ये शुरू किया गया था अमेजन के द्वारा। इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बयालीसवीं संवैधानिक संशोधन अधिनियम में कुछ विषय राज्य सूची में समवर्ती सूची में डाल दिया गया, इनमें से कौन से नीचे गलत उल्लिखित है? इसमें बताना है कि जो कुछ विषय जो बयालीसवीं संवैधानिक के द्वारा राज्य सूची का समवर्ती सूची में डाला गया था, तो इसमें कौन सा गलत है? तो इसमें देख लेते हैं। अब हो जाएगा इसमें शिक्षा वन जो कि सही है, वन जंगली जानवरों का संरक्षण ये भी सही है, शिक्षा पक्षियों का संरक्षण ये भी सही है, वन स्थानीय सरकार जो कि गलत है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा। बयालीसवीं संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा कुल पांच विषयों को राज्य सूची से समवर्ती सूची में डाला गया था। वो पांच विषय कौन कौन सा था? तो पहला था शिक्षा, दूसरा था वन, तीसरा भार और माप, जो चौथा था वन्य जीव और पक्षियों का सुरक्षा, तथा पांचवा था उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय को छोड़कर सभी न्यायालयों के न्याय प्रशस्त और गठन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, दाई दीदी क्लिनिक योजना किस राज्य द्वारा प्रारंभ की गया था? तो ये किया गया था छत्तीसगढ़ द्वारा। इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन जो है मैथ्स का क्वेश्चन है, देख लेते हैं। इसमें एक मेट्रो ट्रेन एक स्टेशन से हर तीस मिनट को छूटती है। क्वेश्चन यही है कि मेट्रो स्टेशन पे एक स्टेशन से तीस मिनट में छूटती है। एक पूछताछ क्लर्क ने एक यात्री को बताया कि एक ट्रेन दस मिनट पूर्व जा चुकी है, मतलब दस मिनट पहले जा चुकी है। अगली मेट्रो ट्रेन दस दस पर जाएगी, अगला जो ट्रेन है वो दस दस पे जाएगी। तो बताइए यात्री को यह सूचना किस समय दी गई? तो यात्री को सूचना दी गई थी, देख लेते हैं कैसे बनेगा ये। तो इसका हो जाएगा जो दो ट्रेन, ट्रेन के स्टेशन छूटने का अंतराल जो है कितना है, तो ये दस तीस मिनट है। उसके बाद आपको है पहली ट्रेन कितने मिनट पहले गई है, तो दस मिनट पहले गई है। तो दूसरी मेट्रो ट्रेन जो है खुलने का समय क्या है, तो दस दस है, ये भी गिवन है।
दस दस में से आज तीस माइनस दस कर देंगे अगर तो क्या बचेगा, दस दस में से अगर बीस मिनट माइनस कर देंगे तो कितना हो जाएगा, नौ पचास, जो कि किस में दिया गया है, सी में। तो इसका जो आंसर है सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सप्त क्रांति की अवधारणा को प्रतिपादित किया था, तो ये प्रतिपादित किया था राम मनोहर लोहिया द्वारा। इसका जो आंसर है ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ग्रीष्म ऋतु में होने वाले वर्षा को कहाँ आम्र वर्षा नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है केरल में। इसका जो आंसर है बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, छोटे उपग्रहों को प्रक्षेपित करने के लिए देश का कहाँ स्पेस पोर्ट विकसित किया जा रहा है? ये किया जा रहा है तमिलनाडु में। इसका जो आंसर है बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गंगईकोंड चोलपुरम का निर्माणकर्ता कौन थे? ये निर्माणकर्ता थे राजेंद्र प्रथम ने। इसका जो आंसर है डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, छः सौ बयालीस पॉइंट पाँच इंटू सात बराबर क्या होगा? तो ये पाँच पे दिया गया है रेकरिंग, तो आपको क्या हो जाएगा, छः सौ बयालीस इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपको आंसर हो जाएगा चार हज़ार चार सौ संतानवे पॉइंट आठ, आठ पे रेकरिंग आएगा। इसका जो आंसर है डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नाभिकीय रिएक्टर का वह अवयव अभिक्रिया में नियंत्रित करता है, तो ये नियंत्रित करता है नियंत्रण छड़। इसका जो आंसर है सी हो जाएगा। नाभिकीय रिएक्टर में नियंत्रक छड़ कैडमियम और बोरोन का बना होता है। और नाभिकीय रिएक्टर का मंदक के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? तो भारी जल का उपयोग किया जाता है। भारी जल का सूत्र क्या होता है? तो डी टू ओ होता है। अब भारी जल का आविष्कार किसने किया था? तो यूरो नामक वैज्ञानिक ने किया था। अब परमाणु रिएक्टर में ईंधन का रूप में क्या यूज होता है? तो यूरेनियम 235 का उपयोग होता है। तो इसका आंसर जो है सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वेबर के अनुसार निम्न में से कौन सा पारंपरिक सत्ता का स्रोत है? तो ये है प्रथा। इसका जो आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का संसदीय प्रणाली में शून्यकाल का आशय क्या है? इसमें बताना है कि शून्यकाल का क्या मतलब होता है। तो ये शून्यकाल का हो जाता है प्रश्नकाल के कार्यसूची को अगली मंद के बीच का समय जब सदस्य अध्यक्ष की अनुमति के बिना कोई विषय उठाते हैं। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पूरा का अर्थ क्या है? तो ये पूरा का फुल नेम क्या होता है? तो ये होता है provisional of urban amenities in rural area. पूरा को सर्वप्रथम पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वारा जनवरी 2003 में तीव्र और सशक्त ग्रामीण विकास हेतु प्रस्तुत किया गया था, लेकिन 2014-15 में इसका नाम जो है अब बदल गया है। इसका नाम क्या है? रूबन मिशन हो गया है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, जो कि आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इम्पेक्स एक इंडेक्स है जिसका संबंध किससे है? तो इम्पेक्स जो इंडेक्स है इसका संबंध प्रवासी से है, आंसर बी हो जाएगा। इम्पेक्स का अर्थ होता है अंतर्राज्यीय प्रवासी नीति सूचकांक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फिलिप स्प्रेट नामक अंग्रेज को गिरफ्तार किया गया था, तो ये गिरफ्तार किया गया था मेरठ षड्यंत्र केस में। इसका आंसर ए हो जाएगा। ये मेरठ षड्यंत्र केस हुआ कब था? तो मार्च उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नामदफा नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? तो नामदफा जो स्थित है अरुणाचल प्रदेश में, इसका आंसर सी हो जाएगा। यहाँ असम दिया गया तो असम में कौन कौन सा है? तो असम में काजीरंगा है, मानस है, नमेरी है, डिब्रू सैखोवा है, औरंग है, रायमोना है और देहिंग पटकई राष्ट्रीय उद्यान है। यहाँ उड़ीसा दिया गया, उड़ीसा में कौन सा है? तो सिमलीपाल और भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान है। अब मणिपुर में कौन कौन सा है? तो मणिपुर में कैबुल लामजाओ और सिरू राष्ट्रीय उद्यान है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में भारत के सर्वोच्च ऊंचाई हर्बल पार्क की उद्घाटन किया गया है? तो ये उद्घाटन किया है उत्तराखंड में, इसका जो आंसर है सी हो जाएगा। उत्तराखंड के चमोली जिला में इसका उद्घाटन किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस देश ने हाल ही में जीरकॉन हाइपरसोनिक मिसाइल का पनडुब्बी से टेस्ट फायर किया है? तो ये किया है रूस ने, इसका जो आंसर है बी हो जाएगा। ये जो मिसाइल है ये ध्वनि से भी सात गुना तेजी से गति करता है। अगला देखते हैं क्वेश्चन, अगला है निम्नलिखित में से समूह का उदाहरण कौन सा है? तो इसमें समूहों का उदाहरण जो हो जाएगा आपको परिवार के सदस्य हो जाएगा, इसका आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निसार इसरो तथा किसकी संयुक्त प्रोजेक्ट है? तो निसार जो है ये प्रोजेक्ट है एन ए एस का, इसका जो आंसर है सी हो जाएगा। ये निसार का फुल नेम क्या होता है? तो इसका फुल नेम होता है NASA ISRO synthetic aperture radar होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत आकार में विश्व का दूसरा सबसे बड़ा देश है, जो कि नहीं है। विश्व में चौथा सबसे बड़ा देश है, ये भी नहीं है। विश्व में सातवां सबसे बड़ा देश है, तो इसका आंसर जो है सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सातवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत अपनाई गई विकास व्यवहार रचना थी, तो ये रचना जो थी ये कृषिगत विकास उन्मुख समृद्धि, इसका जो आंसर है ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा मंत्रालय खेल पुरस्कार से सम्मान से जुड़ा है? तो ये जुड़ा है युवा मामले और खेल मंत्रालय, इसका जो आंसर है बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस देश के प्रधानमंत्री ने पंद्रहवीं विश्व एशिया शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता की है? तो ये अध्यक्षता किए थे वियतनाम में, इसका जो आंसर है ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वर्ग संघर्ष की अवधारणा किसने दी थी? तो ये अवधारणा जो दिए थे कार्ल मार्क्स ने दिए थे, इसका जो आंसर है ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पेले किस खेल से संबंधित थे? तो ये थे फुटबॉल से, इसका जो आंसर है बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत का वाटरमैन किन्हें कहा जाता है? तो भारत में वाटरमैन कहा जाता है राजेंद्र सिंह को, इसका आंसर बी हो जाएगा। आ, इन्हें 2001 में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला, 2015 में स्टॉकहोम वाटर प्राइज से सम्मानित किया गया था। यहाँ दिया गया सुंदरलाल बहुगुणा, जो कि ये चिपको आंदोलन से संबंधित है। या रामदेव मिश्रा, रामदेव मिश्रा जो है भारतीय पारिस्थितिकी के जनक कहा जाता है। अब बाबा आमटे, बाबा आमटे जो थे यह महाराष्ट्र के चंद्रपुर में कुष्ठ रोगी सेवा हेतु आनंद वन की स्थापना किए थे, तो इसका जो आंसर है बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दुर्खिम के अनुसार आधुनिक समाज में क्या होता है? तो ये दुर्खिम के अनुसार आधुनिक समाज में समन्वयी एकता होता है, जो कि आंसर इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्पादन संभावना परिधि के अंदर स्थित बिंदु है, तो ये हो जाएगा संदेह होता है पर कुशल नहीं, इसका जो आंसर है ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कर्क रेखा निम्नलिखित में से किन भारतीय राज्यों के समूह से होकर गुजरती है? इसमें बताना है कि कर्क रेखा किससे गुजरती है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि कर्क रेखा कितने राज्यों से गुजरती है भारत में, तो आठ राज्यों से गुजरती है। कौन कौन सा राज्य है? तो उसमें होता है गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। तो ये इसमें कौन सा हो जाएगा? बी नंबर हो जाएगा, गुजरात, झारखंड, त्रिपुरा, इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यहाँ मैथ्स का क्वेश्चन है, पचपन और पाँच सौ पचपन के मध्य हो दोनों छोरों को मानों को शामिल करते हुए कितनी संख्या है जो पाँच से भाज्य होंगी? तो यहाँ क्वेश्चन देखिए बहुत बारीकी से पढ़ना है, शामिल बोला है कि दोनों छोरों को शामिल करना है। तो यहाँ पचपन दिया गया था, पचपन नहीं रखेंगे, यहाँ पचास तक पाँच से कटने वाली जितनी संख्या है और वह पाँच सौ टोटल पचपन तक है, उसमें हम माइनस कर देंगे तो वही उसका आंसर हो जाएगा। तो पचास तक करेंगे तो ये हो जाएगा आपको दस संख्या जो पाँच से कटेगी। आप पाँच सौ पचपन तक कीजिएगा तो उसको एक सौ ग्यारह संख्या जो है वो होगी। तो एक सौ ग्यारह में से दस माइनस कीजिएगा तो एक सौ एक बचेगा, जो कि इसका आंसर जो है एक सौ एक ही हो जाएगा। तो आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कटी जली और कच्ची सतहों पर कौन सी सूक्ष्मजीव पनपते हैं? तो ये सूक्ष्मजीव है, ये स्टेफाइलोकोलिन होता है, इसका जो आंसर है डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय सतर्कता आयोग का मुख्य कार्य क्या है? तो उसका मुख्य कार्य जो है लोक सेवा के विरुद्ध मामलों की जांच पड़ताल करना है, इसका जो आंसर है डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र को किस अध्ययन के रूप में श्रेष्ठता परिभाषित किया जाता है? तो ये परिभाषित किया जाता है किस प्रकार की समाज और समिति साधनों के प्रबंधन करे, इसका आंसर जो है सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जब आयोडीन घोल के कुछ बूंदों को चावल के पानी में मिलाया जाता है तो घोल नीला काला हो जाता है, यह इंगित करता है कि चावल के पानी में क्या पाया जाता है? तो ये पाया जाता है स्टार्च या मंड, ये इंगित करता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, तेल की पतली फिल्म में परिवर्तित श्वेत प्रकाश में रंग दिखाई देने का कारण क्या है? ये रंग दिखाई के कारण है वियुक्तिकरण, इसका जो आंसर है बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा क्षेत्र स्वयं पोर्टल के संबंध है? तो स्वयं पोर्टल का संबंध जो है ये हो जाएगा शिक्षा से, इसका जो आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आमने सामने के अंत किए गए संदर्भ में मानव व्यवहार के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है सूक्ष्म समाजशास्त्र, इसका जो आंसर है बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस दिन को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है? तो विश्व कैंसर दिवस जो मनाया जाता है वो चार फरवरी को मनाया जाता है, इसका आंसर ए हो जाएगा। यहाँ दिया गया है चार दिसंबर, चार दिसंबर को कौन सा दिन मनाया जाता है? तो भारतीय नौसेना दिवस मनाया जाता है। और चार जनवरी को कौन सा मनाया जाता है? तो चार जनवरी को लुई ब्रेल दिवस मनाया जाता है। यहाँ दिया गया है चार मार्च, चार मार्च को मनाया जाता है राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मनाया जाता है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, पुरुषों के चक्का स्कीस का वजन होता है, ये वजन होता है दो पॉइंट जीरो किलोग्राम, दो किलोग्राम होता है, इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 2001 जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी है? यहाँ क्वेश्चन पूछा है 2001 जनगणना के अनुसार, तो इसका हो जाएगा आपको दस उनतीस मिलियन, इसका आंसर डी हो जाएगा। यही क्वेश्चन होता है 2011 की जनगणना के अनुसार, तो ये होता है 121 करोड़ हो जाता है। आधुनिक जनगणना की शुरुआत कब हुई थी? तो भारत में आधुनिक जनगणना की शुरुआत जो है अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के द्वारा किया गया था। और नियमित जनगणना जो है अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन के काल में शुरू हुआ था। अब भारत में पहली बार जाति के आधार पर जनगणना कब हुआ था? तो ये उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था, याद रखिएगा ये सब। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वाड में कौन से चार देश समाविष्ट किए गए थे? ये समाविष्ट किए गए थे यूएसए, जापान, भारत, ऑस्ट्रेलिया। इसका आंसर जो है डी हो जाएगा। क्वाड की अवधारणा जो है 2007 में जापान के तत्कालीन प्रधानमंत्री शिंजो आबे द्वारा प्रस्तुत किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में कटी बिहू महोत्सव आयोजित किया जाता है? तो ये कटी बिहू जो महोत्सव है आयोजन किया जाता है असम में। इसका जो आंसर है बी हो जाएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, तभी अगले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। ठीक है, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।